Hello everyone, welcome to Shameem's kitchen. आज मैं शेयर करने वाली हूँ Crispy Chilli Potatoes, जो कि एक इंडो चाइनीज़ रेसिपी है। ये बहुत जल्दी बन जाने वाली एक स्टार्टर रेसिपी है। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले आलू को पील करने के बाद वॉश कर लेना है और आलू को चार से पाँच पार्ट्स में काट लेंगे। अब इसकी चारों साइड्स को काट कर अलग कर देंगे, जिससे ये स्क्वायर शेप में बन जाएगा। इस तरह से हमें काट लेना है। तो अब हम इसे फिंगर की शेप में काट लेंगे। सभी आलू को इसी तरह से काट कर तैयार कर लेना है। आप देख सकते हैं कि हमने सभी आलू को इसी तरह से काट कर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ के आलू को काट लिया है और इसे दो से तीन दफ़ा पानी से वॉश कर लेंगे ताकि जो भी इसमें स्टार्च होता है वो निकल जाए। और जब स्टार्च निकल जाएगा तो आलू क्रिस्पी बनेंगे। तो अब इसे साइड में रख देते हैं। अब आलू को बॉईल करने के लिए एक बर्तन में तीन कप पानी डाल देते हैं और पानी में एक बॉयल आ जाने के बाद इसमें एक टीस्पून नमक डाल देना है। अब इसमें सभी कटे हुए आलू को ट्रांसफ़र कर देंगे और मिला लेंगे ताकि नमक अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब आलू को सिक्सटी परसेंट कुक कर लेंगे। दो से तीन मिनट लगेंगे इसे कुक होने में। इसे हल्का सा सॉफ्ट होने तक कुक करेंगे। अब आलू में बॉयल आने लगा है और ये सिक्सटी परसेंट तक कुक हो चुका है। अब इसे छान कर निकाल लेंगे। तो सभी आलू को हमने यहाँ पर छान कर निकाल लिया है। अब इसमें दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर आलू के ऊपर स्प्रिंकल कर लेना है। अब प्लेट को उठाकर हल्का सा टॉस कर लेंगे, जिससे कॉर्नफ्लोर आलू के ऊपर इवनली कोट हो जाएँगे। कॉर्नफ्लोर आलू के ऊपर अच्छी तरह से कोट हो चुका है। इसे पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे फ्रिज में सेट होने के लिए। अब एक मिक्सचर तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए एक बोल में दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर या अरारोट ले लेना है। अब इसमें तीन टेबलस्पून चावल का आटा ऐड कर देंगे। आप इसकी जगह Maida का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हाफ़ टी स्पून नमक ऐड कर देंगे। हाफ़ टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च ऐड कर देना है। अब डाल देते हैं एक टीस्पून Red Chilli Sauce.
तीन टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देते हैं। आप यहाँ पर सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। इससे आलू बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक बैटर बना लेना है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब आलू को डिप करने के लिए बैटर तैयार हो गया है। अगर आपको ये थिक लग रहा है तो इसमें आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। अब आलू को फ्रिज से बाहर निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने ऑयल को मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और ऑयल जब थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब इसमें आलू को बैटर में डिप करने के बाद ऑयल में डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है और फॉक से इन्हें दूसरी तरफ पलट कर फ्राई कर लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। आलू अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें एक स्ट्रेनर से निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी आलू को भी फ्राई करके निकाल लेंगे और इसे एक्स्ट्रा क्रिस्पी करने के लिए 10 मिनट के बाद ठंडा हो जाने पर हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए और फ्राई कर लेंगे तो ये और क्रिस्पी हो जाएगा। अब एक कढ़ाई में दो टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देना है और ऑयल के गर्म होते ही डाल देते हैं 10 से 12 कटी हुई लहसुन की कलियाँ। इसके साथ ही एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक डाल देना है और इसे एक मिनट के लिए भून लेना है। तो अब ये भुन चुका है अच्छी तरह से। अब डाल देते हैं दो बारीक कटी हरी मिर्च और एक मिनट के लिए और भून लेंगे। और यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का स्लाइस किया हुआ प्याज लेना है, एक मीडियम साइज़ का कैप्सिकम और एक मीडियम साइज़ का टमाटर जिसके सीड्स निकाल लिए हैं, इसमें ऐड कर देते हैं। सबसे पहले प्याज ऐड करेंगे और हाई फ्लेम पर इसे भून लेंगे। और अब ऐड कर देते हैं इसमें कैप्सिकम और इसे भी कुछ देर तक भून लेते हैं। कैप्सिकम और प्याज को सौटे करने के बाद इसमें डाल देंगे टमाटर। डाल देते हैं टमाटर को और इसे एक मिनट के लिए और भून लेते हैं। अब इसमें वाइट विनेगर डाल देंगे एक टेबल स्पून, एक टीस्पून सोया सॉस डाल देना है। अब चला जाएगा एक टीस्पून ग्रीन चिली सॉस, इसके साथ ही एक टीस्पून रेड चिली सॉस चला जाएगा। और अब डाल देते हैं एक टीस्पून टोमेटो केचप। आप यहाँ पर शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें हाफ कप पानी डाल देंगे। यहाँ पर एक टीस्पून कॉर्नफ्लोर को पानी में अच्छी तरह से घोलकर इस मिक्सचर को ग्रेवी में ऐड कर देंगे।
अब इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, क्योंकि सोया सॉस और Red Chilli Sauce में भी नमक होता है, तो एहतियात से नमक डालेंगे। अब इसे लो फ्लेम पर गाढ़ा होने तक पका लेंगे। तो अब ये गाढ़ा हो चुका है, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। अगर इसी वक्त आलू इसमें ऐड करेंगे तो आलू सॉफ्ट हो जाएंगे, तो इस बात का ध्यान रखना है कि जब ग्रेवी ठंडा हो जाए तब इसमें फ्रेंच फ्राई डालेंगे, जिससे ये क्रिस्पी बना रहेगा। और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें बारीक कटा हुआ स्प्रिंग अनियन डाल देंगे। इसके साथ ही इसमें रोस्टेड तिल डाल देंगे। तो इस तरह से Crispy Chilli Potato ready हो गया है। यहाँ पर हमने इसे डिश आउट कर लिया है। तो streetstyle crispy chilli potato घर पर आप आसानी से बना सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।